नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blogs में स्वागत करती हूँ। तो त्रयोदशी यानी प्रदोष व्रत के दौरान क्या आप बैंगन का सेवन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो ऐसा कहते हैं कि इन चीज़ों को अर्पित करने से भोलेनाथ रुष्ट हो सकते हैं। ये चीज़ें खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि प्रदोष व्रत के दिन कुछ खास चीज़ें खाने से बचना चाहिए, ख़ास तौर पे महिलाओं को। महिलाओं को क्या पुरुष को भी बैंगन, पत्तेदार सब्जियां, लहसुन, प्याज, मांस या शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और तामसिक भोजन की बजाय सात्विक खाने का सेवन नहीं करना चाहिए। अब प्रदोष व्रत के दौरान बैंगन का सेवन क्यों नहीं करना चाहिए, वीडियो के आखिरी में मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि जो बैंगन है वो रजोगुण का सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है और सात्विक भावों को कम करता है। इसके अलावा इससे त्वचा रोग होने की भी संभावना होती है। बैंगन काम भाव को भी बढ़ाता है। इसके साथ ही इस तिथि को जो त्रयोदशी तिथि है वो उस दिन बैंगन का सेवन खास तौर पे नहीं करना चाहिए क्योंकि ये आपकी संतान के लिए हानिकारक हो सकता है। सबसे खास वजह यही है कि त्रयोदशी यानी प्रदोष व्रत के दौरान बैंगन का सेवन इसीलिए नहीं किया जाता, आपकी संतान को कुछ भी हो सकता है। साथ ही साथ जो बैंगन है खास तौर पे हानिकारक भी माने जाती है, तामसिक गुण को बढ़ाते हैं। साथ ही साथ बैंगन गर्म भी होते हैं। त्रयोदश त्रयोदशी तिथि खास तौर पे भगवान शिव जी की पूजा की जाती है। प्रदोष व्रत के दौरान जब शाम के समय पूजा की जाती है तो भगवान शिव को एक खास समय माना जाता है, जिस समय के अंदर प्रदोष काल माना जाता है, जो कि शाम के समय भगवान भोलेनाथ की पूजा की जाती है। तो ये खास समय होता है जिस दौरान प्रदोष व्रत में भगवान भोलेनाथ को आप कुछ भी चढ़ा सकते हैं। जैसे सुबह आप जल चढ़ाते हैं तो शाम के समय में त्रयोदशी तिथि को खास तौर पर प्रदोष व्रत के दौरान जो भी व्रत और उपवास करते हैं उनको बैंगन बिल्कुल भी भगवान भोलेनाथ को नहीं चढ़ाने चाहिए, ना ही खुद को बैंगन का सेवन करना चाहिए। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। हरे कृष्णा।